नमस्ते छात्रों, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में एरण के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, एरण क्यों प्रसिद्ध है, एरण कहाँ स्थित है, एरण किस काल का स्थान है, ठीक है, इन सभी बातों के बारे में हम अध्ययन करेंगे। तो चलिए पढ़ते हैं एरण क्यों प्रसिद्ध है। एरण नामक ऐतिहासिक स्थान मध्य प्रदेश के सागर जिले में स्थित है। एरण के बारे में माना जाता है कि गुप्तकाल में एक बहुत ही महत्वपूर्ण नगर था। प्राचीन सिक्कों पर इसका नाम ऐरिकिण लिखा है। जनरल कनिंघम ने सर्वप्रथम प्राचीन ऐरिकिण नगर की पहचान एरण से की, ठीक है। गुप्तकाल में बने एरण के प्रसिद्ध मंदिर। गुप्तकाल में निर्मित मंदिरों का प्रारूप प्रारंभिक रूप एरण में मिलता है। एरण के ये मंदिर विष्णु व उनके अवतारों से संबंधित हैं। महाविष्णु मंदिर के अलावा इस स्थल पर महावराह मंदिर एवं नृसिंह मंदिर भी हैं। ये गुप्तकालीन तथा हूण काल के प्रारंभिक काल में निर्मित मंदिर साधारण ढंग से निर्मित किए गए थे। इनमें सपाट छत वाला गर्भगृह है एवं चार पाषाण स्तंभों पर आधारित लघु मंडप हैं। एरण के मंदिर समूह को मंदिर वास्तु का प्राचीनतम रूप माना जा सकता है। इन सभी मंदिरों के साज सज्जा सीमित हैं। आयताकार गर्भगृह में स्थापित देव मूर्ति के साथ समक्ष थोड़ा नीचा द्वार मंडप है। द्वार व स्तंभों को भांति भांति रूप से अलंकृत किया गया है। मंदिर समूह के समीप ही केंद्रीय पुरातत्व विभाग द्वारा एक चबूतरे के ऊपर चार स्तंभ सुरक्षा की दृष्टि से खड़े किए गए हैं। इस चबूतरे पर कृष्ण लीला से संबंधित आकृतियां वाले पट लगे हैं। विष्णु मंदिर के सामने बुधगुप्त द्वारा स्थापित गरुड़ स्तंभ साधकीपूर्ण कला का जीता जागता प्रमाण है। एरण से प्राप्त किए गए अभिलेख देखिएगा। एरण से अनेकों अभिलेख मिले हैं जो भग्न शिलापटों के रूप में पड़े हैं। यहाँ से प्राप्त इन अभिलेखों में प्रमुख अभिलेख देखिएगा, कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं, जैसे शक शासक श्रीधर श्रीधर वर्मन का अभिलेख, गुप्त सम्राट समुद्रगुप्त का अभिलेख, गुप्त सम्राट बुधगुप्त का अभिलेख, हूण शासक तोरमाण का अभिलेख, गुप्त सम्राट भानुगुप्त का समकालीन अभिलेख जो गोपराज सती स्तंभ लेख भी कहलाता है। एरण से प्राप्त अभिलेखों में मुख्य अभिलेख है अभिलेख है जो 510 ईस्वी का है। इसे भानुगुप्त का अभिलेख भी कहते हैं। कई बार परीक्षा में पूछ लेते हैं भानुगुप्त अभिलेख के बारे में।
यह लेख महाराज भानुगुप्त के अमात्य गोपराज के विषय में, जो उस स्थान पर भानुगुप्त के साथ संभवतः किसी युद्ध में आया था और वीरगति को प्राप्त हुआ था। गोपराज की पत्नी यहाँ सती हो गई थी। इस अभिलेख को एरण का सती अभिलेख भी कहा जाता है। एरण से प्राप्त एक वराह मूर्ति के अभिलेख में हूण शासक तोरमाण और उसके प्रथम वर्ष का उल्लेख है। ये तो थे एरण से प्राप्त अभिलेख। अब देखिएगा एरण से प्राप्त मुद्राएं। एरण के प्राचीन काल के इतिहास के बारे में मिले पुरातत्वीय अवशेष हालांकि गुप्त काल के हैं, लेकिन यहाँ मिले सिक्कों से ज्ञात होता है कि ईसा पूर्व काल में भी यह स्थान आबाद था। कनिंघम ने यहाँ से प्राप्त मुद्राओं को तीन भागों में वर्गीकृत किया है: आहत मुद्राएं, ठपकांकित मुद्राएं तथा सांचे द्वारा निर्मित मुद्राएं। इन मुद्राओं में हाथी, घोड़ा, वेदिका, वृक्ष, इंद्रध्वज, वज्र, मत्स्य, कच्छप आदि के चिन्ह प्रमुख हैं। एरण से प्राप्त मूर्तियां। एरण में प्रथम शताब्दी ईस्वी से लेकर छठी शताब्दी ईस्वी तथा पूर्व पूर्व मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल में मूर्ति निर्माण परंपरा का क्रमशः विकसित रूप परिलक्षित होता है। एरण में वैष्णव, शैव, शाक्त, सौर, गणपात्य, बौद्ध धर्म की मूर्तियां प्राप्त हुई हैं। गुप्तकाल में एरण वैष्णव मत के एक महत्वपूर्ण केंद्र के रूप में विकसित हुआ। वैष्णव धर्म के मानने वाले कला ब्रह्मज्ञ गुप्त सम्राटों के संरक्षण में यहाँ पर अनेक वैष्णव मंदिरों का निर्माण हुआ। उनमें भगवान विष्णु तथा उनके अवतारों की प्रतिमाएं, शैव बौद्ध धर्म से संबंधित प्रतिमाएं, जैन प्रतिमाओं का भी निर्माण गुप्तकाल में किया गया था। एरण की भौगोलिक स्थिति देखिएगा। एरण की स्थिति भौगोलिक दृष्टि से महत्वपूर्ण रही है। यह एक ओर मालवा का तो दूसरी ओर बुंदेलखंड का प्रवेश द्वार माना जा सकता है। पूर्वी मालवा की सीमा रेखा पर स्थित होने के कारण यह दशार्ण को चेदी जनपद से जोड़ता था। सैनिक नियंत्रण की दृष्टि से भी इस स्थान को गुप्त शासकों ने अच्छा माना। एरण का महत्व देखिएगा। ऐतिहासिक महत्व के इस स्थान का उत्खनन कराने पर यहाँ के टीलों से प्राप्त सामग्री, मृदभांड एवं स्तर विन्यास के आधार पर ज्ञात संस्कृतियाँ ताम्र युग से लेकर उत्तर मध्यकाल तक क्रमिक इतिहास बनाती हैं। पुरातात्विक साक्ष्यों से पता चलता है कि एक समय यह एक वैभवशाली नगर हुआ करता था। यहाँ की वास्तु तथा मूर्तिकला का हमेशा एक विशेष मान्यता दी गई है। यहाँ का सबसे उल्लेखनीय स्मारक एक सैंतालीस फुट ऊंचा स्तंभ है जो एक ही शिला से बना है। इसे बुधगुप्त के राजकाल में मातृ विष्णु और उसके भाई धन्य विष्णु ने खड़ा कराया था।
ये सभी तथ्य इस बात के परिचायक हैं कि तीसरी शताब्दी से छठवीं शताब्दी तक मालवा के पूर्वी सीमांत का यह नगर सामरिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक हलचल का केंद्र बना रहा। लेकिन गुप्तकाल के बाद धीरे धीरे इस समृद्ध नगर का पतन हो गया। संभवतः हूणों ने नगर और प्राचीन मंदिरों को ध्वस्त कर दिया था। हूणों के बारे में भी हम आपको आगे पढ़ाएंगे। तो ये वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही आपको और भी video YouTube channel India old age पे देखने को मिलेंगे, तो बने रहें YouTube channel India old age पे।